Good evening everyone and welcome to Kreatryx YouTube channel my dear friends. We are back with another episode of Electrical Machine Express. और Electrical Machine Expres पहुंच गई है अपने अगले स्टेशन पे जिसका नाम है MMF Balancing. तो जैसा मैं कहता आया हूं, अब बनेगा मशीन्स आसान। तो मैं बेटा आपके लिए मशीन आसान बनाने लौट आया हूं एपिसोड 15 में, और आज मैं Transformer के अंदर आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं MMF Balancing का concept. So let me start by introducing myself. मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त ankit goyal, जिसका गेट में दो बार AIR 1 रहा है 2014 और 2018 के अंदर। इसके अलावा मुझे प्रेसिडेंट की तरफ से गोल्ड मेडल दिया गया इन द ईयर 2013 जब मैं ग्रेजुएट हुआ आईआईटी से। आज तक मैं 2 लाख से भी ज्यादा बच्चों को ट्रेन कर चुका हूं फॉर GATE एंड ESE, और अभी मैं Unacademy में एज अ डायरेक्टर वर्क कर रहा हूं फॉर गेट डिपार्टमेंट। अब मेरे बारे में ये सारी बातें बहुत से बच्चे जानते हैं, लेकिन मैं कहता हूं बेटा सबसे ज्यादा प्राउड फीलिंग वाली बात वो ये है कि ये चैनल बच्चों की जिंदगी में एक रेवोल्यूशन लेके आ गया। आज की डेट में हर वो बच्चा जो शायद उम्मीद छोड़ चुका था, जो शायद ये मान चुका था कि उससे ना हो पाएगा, आज वो भी सपना देख रहा है, वो भी ये सोच रहा है कि मैं क्रैक कर सकता हूं, मैं भी एग्जाम फोड़ सकता हूं। और इसका बहुत बड़ा कारण है ये चैनल आपका, जिसने कि पूरी तरह से गर्दा उड़ा दिया है, पूरी तरह से आपके लिए नए से नए इनिशिएटिव ले आया है। लेकिन बेटा हमारी टीम आप तक इनिशिएटिव सिर्फ यूट्यूब से नहीं लाती है, बल्कि साथ ही साथ Unacademy ऐप के थ्रू भी लाती है। तो Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लीजिए और उसके बाद हमारे सभी फ्री इनिशिएटिव्स को एंजॉय कीजिए। बस उन्हें अनलॉक करने की देरी है using the code Ankit ESE। चलो तो शुरू करते हैं और आज की जर्नी MMF Balancing की। तो सबसे पहले बेटा मैं बात करता हूं कॉम्पेंसेशन इफेक्ट की। मैंने आपको पिछले एपिसोड के अंदर एक चीज बताई थी कि flux is proportional to V by F। तो हम क्या कहते हैं कि as long as, as long as V and F are constant, phi must remain same. Practically तो देखो Transformer का फ्लक्स थोड़ा सा बदलता है, but phi should remain constant. Constant का मतलब बेटा ये मत समझ लेना कि phi is a DC value जिसका डेरिवेटिव जीरो हो। यहां फाई कांस्टेंट का मतलब ये है कि जो साइनोसोइडल आपका फ्लक्स है उसका पीक वैल्यू फिक्स है, वो वेरी नहीं हो रहा। लेकिन जैसे ही बेटा आप सेकेंडरी पे लोड लगाते हो तो सेकेंडरी वाइंडिंग के अंदर एक करंट फ्लो करने लगता है। अब लेंज लॉ के अनुसार सेकेंडरी वाइंडिंग का फ्लक्स प्राइमरी को अपोज करता है, यानी कि ये कोशिश करता है प्राइमरी के फ्लक्स को घटाने की। तो हम क्या बोलते हैं, load across secondary, load across secondary causes I2 to flow causes I two to flow, ठीक है, and flux due to I two, phi two लिख देता हूं, phi two opposes phi one, phi two opposes phi one. किस अनुसार? लेंज लॉ है ना, इफेक्ट अपोजेस द कॉज बेटा। So it tries to reduce phi one, it tries to reduce phi one. अगर ये फाई वन को कम करने की कोशिश करेगा तो अभी तो आपने बोला कि फ्लक्स कांस्टेंट रहेगा, तो बेटा इसके लिए क्या होगा, प्राइमरी वाइंडिंग में एक एक्स्ट्रा करंट आएगा सोर्स से, जिसको हम दिखाते हैं आई वन डैश, और इसे बोला जाता है कंपेंसेशन इफेक्ट। तो हम क्या बोलते हैं, to cancel the effect of, to cancel the effect of secondary MMF, effect of secondary MMF, primary draws an additional current, primary draws an additional current I1 dash, an additional current I1 dash, ठीक है। तो बेटा अब यहां पे MMF Balancing क्या कहती है कि लोड लगने से पहले और लोड लगने के बाद MMF सेम रहना चाहिए। तो हम कहते हैं at no load, at no load primary में कितना करंट जाता है, आई नॉट, ठीक है, और MMF कितना होता है, MMF of primary it is N one I naught. तो ये सेम रहना चाहिए। तो on load net MMF is N one I one minus N two I two. Primary का टोटल करंट होगा बेटा आई वन, ये जो I one dash plus I naught दिखा रखा है ना, दिस इज आई वन। तो हम कहते हैं ये जो एन वन आई वन है that should be equal to, और sorry that minus N two I two must be same as N one I naught, क्योंकि MMF सेम रहेगा तभी फ्लक्स सेम रहेगा। यानी I one is N two by N one I two plus I naught. तो ये वाला जो कंपोनेंट है ना प्राइमरी करंट का, इसको हम आई वन डैश कह देते हैं, ठीक है। N two by N one I two is I one dash, that is component of primary current that cancels effect of secondary. Component of primary current that cancels effect of secondary. तो ये कंपोनेंट सोर्स से आता ही इसलिए है ताकि सेकेंडरी के MMF को कैंसिल कर सके, that cancels effect of secondary.
ठीक है, तो सेकेंडरी के इफेक्ट को ये कैंसिल कर देता है। बात क्लियर हो गई बेटा? तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि प्राइमरी के अंदर दो करंट आते हैं, एक तो नो लोड करंट और एक सेकेंडरी की वजह से। और मैं हमेशा इलेक्ट्रिकल का एक बेसिक प्रिंसिपल समझाता हूं बेटा कि वोल्टेज जो है ना प्राइमरी से सेकेंडरी जाती है, वोल्टेज हमेशा जाती है प्राइमरी से सेकेंडरी, और करंट हमेशा रेफर होता है सेकेंडरी से प्राइमरी। आई जो है, यानी कि प्राइमरी का करंट कितना होगा ये सेकेंडरी पे डिपेंड करेगा, और सेकेंडरी का वोल्टेज कितना होगा ये प्राइमरी पे डिपेंड करेगा। किसी भी पावर सिस्टम के अंदर सोर्स गवर्न करता है कि सिस्टम का वोल्टेज क्या होगा, और लोड गवर्न करता है कि सोर्स से करंट कितना आएगा। तो जब आप सेकेंडरी में लोड लगा देते हो उस अनुसार का करंट आपका प्राइमरी से ड्रॉ किया जाता है, और सेकेंडरी लोड पे वोल्टेज कितनी आती है डिपेंड करता है प्राइमरी के सोर्स पे। तो दिस, इसे हम कहते हैं कंपेंसेशन इफेक्ट। तो बेटा आइडियली तो एक Transformer में लोडेड कंडीशन में भी फ्लक्स कांस्टेंट होना चाहिए, बट प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है, क्योंकि प्रैक्टिकली क्या होता है, जब लोड बढ़ता है तो वोल्टेज ड्रॉप बढ़ता है, वोल्टेज ड्रॉप बढ़ने से वोल्टेज के मुकाबले ईएमएफ कम हो जाता है। ये जो टर्मिनल वोल्टेज और ईएमएफ है ना, ये आइडियल Transformer में तो बराबर रहते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल में ये ईएमएफ वोल्टेज से कम होगा based on voltage drop due to current. और इस कारण से जब ईएमएफ कम होगा तो फ्लक्स जो होता है वो V by F के प्रोपोर्शनल ना होके it is proportional to E by F। तो अगर E कम होगा तो फ्लक्स भी कम होगा। बट इस बारे में फिर कभी मैं आपको किसी और एपिसोड के अंदर बताऊंगा, बट अभी के लिए ध्यान रखना, in a practical transformer flux changes with load, but in a ideal transformer flux is constant with the load. कितना भी लोड लगाओ फ्लक्स बराबर रहता है आइडियल में, प्रैक्टिकल में लोड बदलने के साथ फ्लक्स बदलता है। लोड बदलने का मतलब लोड में जाने वाले करंट को बदलना। So that is all from my side in this episode बेटा। और अगर आप चाहते हो मुझसे मशीन डिटेल में पढ़ना तो जल्दी से प्लस पे आ जाओ। यहां पे आपको मिलेगा 170 आवर्स का कंटेंट, डेली असाइनमेंट, हर संडे टेस्ट और सारे के सारे डाउट भी आंसर किए जाएंगे। Nothing can be better than this. जल्दी से आ जाओ, कोड आप लगा देना अंकित ESE। अगर आज ज्वाइन करते हो तो आपको 10% डिस्काउंट के साथ 1 ईयर पे 2 मंथ सब्सक्रिप्शन एक्स्ट्रा मिलेगा, 2 ईयर पे 4 मंथ, और साथ साथ 1 ईयर सब्सक्रिप्शन के साथ 3 महीने का कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग का सब्सक्रिप्शन और 2 ईयर के साथ 6 मंथ्स का कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग का सब्सक्रिप्शन जो आपकी प्लेसमेंट में मदद करेगा। कोड याद रखिएगा अंकित ESE। इससे ना सिर्फ मिलता है डिस्काउंट बल्कि मिलती है मेरी पर्सनल गाइडेंस एंड ढेर सारे एक्स्ट्रा बेनिफिट्स। और बेटा यहाँ पे साथ ही साथ ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है जिसको आप फॉलो कर सकते हो, मुझे यहाँ से मैसेज कर सकते हो इनकेस अगर आप कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हो। और ये है मेरा टेलीग्राम चैनल जहां daily notes, lecture PDF, डेली क्वेश्चन आंसर और सभी नोटिफिकेशन आपको दिए जाते हैं। तो थैंक यू एवरीबॉडी, उम्मीद करता हूं आपको video पसंद आया हो। पसंद आया तो लाइक जरूर करना, शेयर करना, और अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो मेरे दोस्त, और वो बेल आइकन दबा दो ताकि आपको नोटिफिकेशन आता रहे। चलिए मिलेंगे अगले एपिसोड में अपने सफर में, तब तक आप लोग ऐसे मचाते रहो, आग लगाते रहो। Let's crack it.